अब बात आती है कुछ चीजों पे। मुझे बहुत बोला गया है कि आप, आप कुछ भी रिएक्ट मत करिए। मैं एक चीज सभी भाइयों से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, मैं नाम नहीं लूंगा, नहीं तो मुझ पे भी अटैक होगा बेवजह का, और इन्हीं अटैक की वजह से प्रॉब्लम क्रिएट होती है। अभी मेरे पास एक रिकॉर्डिंग आया है जिसमें नोएडा पुलिस को गाली दिया जा रहा है किसी के फैंस के द्वारा। मैं एक सुझाव देता हूं तुमको, आप सभी को, आप किसी के भी फैन हैं, आप प्लीज ये सब मत करिए। आप अपने क्रिएटर के लिए खुद प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं। लास्ट टाइम भी यही चीज हुआ था, दो तीन बार ऐसा केस हो चुका है। और मैं सभी भाइयों से, देखो जो भी मेरे साथ हुआ वो अलग चीज है, लेकिन कोई थर्ड, कोई थर्ड पावर अगर अटैक करे, समझ रहे हो भाई, दोगले नहीं है। लेकिन दिल नहीं मानता है क्योंकि मेरा फोटो, मेरा नंबर, एड्रेस सब कुछ लीक किया। लेकिन, लेकिन फिर भी भाई मुझे किसी भी तरह की कोई खुशी नहीं है, पहली चीज। दूसरी चीज, जितने भी सामने वाले भाई के फैंस हैं, अगर आप सही में चाहते हैं अपने क्रिएटर का भलाई, तो आप अपने क्रिएटर को पहले फोर्स कीजिएगा कि भाई अपने फेक भाईचारे वाले लोगों को एटलीस्ट साइड करें। आप लोग नहीं मानोगे, आपको लगेगा कि मैं मजा लूट रहा हूं या मैं कोई आग में घी डाल रहा हूं या मैं कुछ, मेरा मतलब नहीं था ये चीज बोलने का, लेकिन मुझे बहुत फोर्स किया जा रहा है कि भाई आप साथ दो, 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 आप बोलो कुछ, आप बोलो कुछ, आप बोलो कुछ। लेकिन मैं रिफ्रेन कर रहा हूं क्योंकि मेरा काम भाई, हमारा काम धर्म का काम करने का है। मैं इस कंट्रोवर्सी पे, किसी भी कंट्रोवर्सी में पढ़ना नहीं चाहता। लेकिन मैं एक चीज, आज एक चीज बोलूंगा विद ड्यू रिस्पेक्ट सारे भाइयों को कि भाई मैं पिछले छह सात महीने से भाई को समझा रहा था। मैं यही चीज पहले भी स्पेस में बोला हूं, ऐसा नहीं है कि हम आज बात बना के बोल रहे हैं। पिछले स्पेसेस में भी हम बोले हैं कि जो हित का होता है, जो भाई होता है, जो अपना होता है, वो सही चीज सिखाएगा, ना कि चाटेगा तलवा। नहीं नहीं भाई आप ही सही हैं, नहीं नहीं भाई आप ही सही हैं, नहीं नहीं भाई आप ही सही हैं। सामने वाला भाई जो भी jail में है, उसके जितने भी सो कॉल्ड भाई हैं, सबका घर रोजी रोटी चलता है उस बंदे से।
उन सभी का कर्तव्य था कि उस भाई को सही राह पे चलना सिखाएं, सही चीज बताएं कि क्या चीज सही है, कहां पे भाई रुका जा सकता है। मैं आज फिर से मैं इस कंट्रोवर्सी में बिल्कुल नहीं पड़ना चाहता था, फिर भाई लोग मुझे ट्वीट करेंगे, कुछ गाली देंगे वगैरह वगैरह, लेकिन मेरा दिल नहीं माना। मुझे बहुत लोग बोले भी कि भाई आप एटलीस्ट सपोर्ट करो। भाई हमेशा देखो, अगर आप मुझे मानोगे तो आप मुझे सही रास्ते पे चलना सिखाओगे, ना कि मेरा तलवा चाटोगे, है ना। वो चीज उस भाई के किसी भी, किसी भी सो कॉल्ड भाईचारा वाले ने नहीं सिखाया कभी भी उसको। मैं नाम नहीं लेना चाहता, लेकिन आप नाम ले लेता हूं एग्जाम के, एग्जाम्पल के लिए। ये चीज मैंने उससे कॉल पे भी, जब सम्राट से कॉल पे बात हुई थी, उसके, उससे बात हुई थी, सम्राट बीच में था तब, तब, तब भी मैंने उस हेलो हेलो, बहुत लफड़ा है भाई, अब आ रही है क्या? सॉरी, अगर नहीं आएगी तो इसको बंद करके दोबारा ओपन करेंगे, और फिर भी नहीं आएगी तो बंद कर देंगे स्पेस। ठीक है भाइयों, एक बार कमेंट कर दो प्लीज, अब आ रही है कि नहीं। अभी दोबारा बंद करके ओपन किया। <clears throat> पहली चीज, अगर किसी को लग रहा है कि मैं बहुत खुश हूँ, किसी भी एंगल से मैं कोई खुश नहीं हूँ भाई, ना ही मैं खुश हूँ ना ही मैं दुखी हूँ, मेरा एकदम नॉर्मल इमोशन है भाई। मैं अपने काम करने के लिए बना हूँ। randomsena का गठन सिर्फ हिंदुत्व के काम करने के लिए बना है, हम सिर्फ अपने हिंदुत्व का काम करेंगे। रही बात elvish से दोस्ती की, elvish अपना पुराना मैंने माना था उसको दोस्त, तो भाई उस चीज के लिए कहीं ना कहीं मुझे एक परसेंट बुरा तो लग रहा है। क्यों बुरा लग रहा है? और मैं इस चीज का एक चीज बताऊंगा भाई, मैं यही चीज स्टार्टिंग से हमेशा समझाता आया हूँ, लेकिन मुझे गालियां मिली उसके पब्लिक के द्वारा। elvish भाई अगर कहीं कुछ गलत है भी या कुछ उनके साथ अगर कुछ होता भी है तो उसमें आप इस चीज को मानिएगा नहीं मानिएगा, मुझे फिर से गालियां पड़ेंगी, फिर से एंगेजमेंट लेने के लिए ब्लू टिक लेके उसके बाद गालियां देना शुरू कर देते हैं ताकि एंगेजमेंट आए और पैसा मिले। उसमें बहुत बड़ा हाथ उनके कल्ट फैन बेस का होता है। कोई भी क्रिएटर अगर वो प्रॉब्लम में पड़ता है तो उसका बहुत बड़ा रीजन उसका कल्ट फैन बेस होता है। इस चीज में भी मैं ये, ये आज के आज लास्ट बोलूंगा, और मैं कोई elvish पे अटैक नहीं कर रहा हूं, मैं सच्चाई बता रहा हूं आज कि उस दिन भी मैं शांत था, मैं कुछ नहीं बोल रहा था इस टॉपिक पे। elvish मुनव्वर से गले मिला था, मैं एकदम शांत था। I was totally, uh, क्या बोलते हैं, साइलेंट ऑन this topic. हम अपना स्पेस बनाए थे, हम अपना स्पेस बनाए, सम्राट के साथ यूजुअली स्पेस बनाते थे, स्पेस बा-, में बातचीत हो रहा था, दूसरा चीज बातचीत हो रहा था, कमेंट्स में लोग धराधर स्पैम करने लगे, मुझे गालियां देने लगे, और मैंने बस ये चीज बोला कि भाई गलत।
गलत किया था। बस इसी में elvish भाई के कल्ट फैन बेस आके मुझे गरियाना शुरू कर दिए कि मैनिपुलेट कर रहा है। अब मैं ऐसा हूं कि मैं अगर गलत नहीं हूं और मुझे कोई गलत बोले तो मुझे बहुत ज्यादा गुस्सा आता है, और वो रिपल्सिव वे में फिर मैंने मोर्चा को संभाला और सीन सारा आपके सामने है। अब मैं आपको एक चीज बताता हूं, मैं आज सीधे सीधे बोलता हूं कि elvishyadav के टुकड़ों पे पलने वाले, चाहे वो कटारिया हो, चाहे वो लक्ष्य हो, चाहे अर्चित हो, चाहे वो फरीदाबाद रॉकर्स हो, इन चारों ने कभी भी नहीं सिखाया। जितने भी elvish के कल्ट फैन बेस सुन रहे होंगे, आप इस चीज को ध्यान से समझिएगा, जो आपके भाई का हित होगा ना, जो आपका हित होगा, आपको वो सही रास्ते पे चलना सिखाएगा, सही चीज सिखाएगा, नहीं गलत चीज सिखाएगा। elvishyadav के भाईचारे वाले सो कॉल्ड ने कभी भी सही चीज नहीं सिखाया elvish को। मैंने elvish को, अब मैं आपको लिख के देता हूं, महादेव ना करे कभी ऐसा हो, ठीक है। elvish ने भले मेरे साथ बहुत बुरा किया, मेरा फोटो लीक किया, मेरा नंबर लीक किया, मेरा एड्रेस लीक किया, लेकिन मैं अभी भी कभी नहीं चाहूंगा कि उसके साथ कोई बुरा, कुछ बुरा हो। तुम लेकिन ये देख लेना कि सट्टा वाला चीज में वो आगे ना आगे, वो नहीं, पूरी पूरी की पूरी youtube कम्युनिटी फंसेगी जाके आगे चल के सट्टा वाले चीज में। और मैंने चार महीना पहले कम से कम elvish से गुहार लगाया, मैंने इवन कटारिया को कॉल करके बोला कि भाई elvish एक बहुत बड़ा ब्रांड बन चुका है, उसको बोलो, जब वो बिग बॉस जीता था, बिग बॉस जीता और फिर आके वही सट्टाबाजी, सट्टा प्रमोशन करने लगा। मैंने रिक्वेस्ट किया, Elvish you have become a very big brand, maintain it, इसको मेंटेन करो। और अपना जो मैंने क्या नहीं समझाया भाई को, क्योंकि मैं उसको अपना मानता था, भाई मानता था, मानता था, था, तो मैंने हर चीज समझाई कि तुम अपना कंटेंट एकदम हाई टॉप नॉच करो, जैसे वो करते हैं। कोई तीन मुस्लिम कौन है वो राउंड टू हेल वाले, तुम्हारा वही घिसा पिटा सारा रहता है, भाई बहन मास्टर जी लहसुन ये वो, सॉरी गाली नहीं, गाली नहीं देना, वही सब चीज रहता है। उसको टॉप नॉच करो, बढ़िया क्रिएटर, बढ़िया स्टोरी टेलर रखो, बढ़िया कैमरामैन रखो, बढ़िया चीज करो, because you have become a brand. भाई नहीं सुना। मैंने बोला भाई हॉटस्टार जैसे या बड़े बड़े ब्रांड सबका पेड प्रमोशन लो या सट्टाबाजी बंद करो, क्योंकि उससे ब्रांड वैल्यू आपकी घटेगी। भाई नहीं सुना। मैंने कटारिया को भी रिक्वेस्ट किया, कटारिया भी नहीं सुना।
मैं क्यों ये बता रहा हूं, मैं इसलिए बता रहा हूं भाई कि अगर आप किसी को प्यार करते हैं, आप अगर चाहते हैं कि वो आगे जिंदगी में बढ़े, तो आप उसकी, उसको सही चीज सिखाओगे, ना ही उसके गलती चीजों में हामी भरोगे कि हाँ गलत है, गलत है, गलत, हाँ भाई सही है, सही है, आप सही हो। अब वो snake वेनम वाला केस सही है गलत है क्या चीज है, मैं इस चीज को ऑथेंटिसिटी नहीं देना चाहता हूं, लेकिन जो दोस्ती यारी थी उसमें बहुत सारी चीजें हुई और बहुत सारी चीजें अवॉइड की जा सकती थी। elvishyadav को व्लॉग भी नहीं बनाना था मेनका गांधी के अगेंस्ट, इतना दिमाग होना चाहिए था कि she is a cabinet minister और पावर का मिसयूज बहुत लोग बहुत बहुत लोग बहुत अच्छे से जानते हैं करना। फॉर एग्जाम्पल तमिलनाडु पुलिस ने घेर लिया मनीष कश्यप को। आज मैंने देखा elvishyadav के कुछ कल्ट फैन पे, पेजेस नोएडा पुलिस को गाली दे रहे हैं। अब लेफ्ट लॉबी वाले नोएडा पुलिस को टैग करके उसका वीडियो रिकॉर्डिंग चला रहे हैं, ऑडियो रिकॉर्डिंग चला रहे हैं कि पुलिस को गाली दे रहा है। अब नोएडा पुलिस अगर इनके फैन पेजेस को अरेस्ट कर लेगी, मैंने सोचो मेरा इतना गलीच हुआ, सोचो मेरे में क्या, मे, मेरा क्या है, मेरे इतनी बेइज्जती हुई, इतनी गालियां पड़ी इनके फैन पेजेस से, मैंने इसके एक फैन पेज को कॉल तक किया कि भाई रोक लो भाई, मत करो ये सब, और अपने क्रिएटर को तुम खद्दे में डाल रहे हो और डाल रहे हो भाई। जितने भी कल्ट फैन पेजेस हैं भाई, सब सुधर जाओ भाई। ये रिक्वेस्ट में मैं बोल रहे हैं हम, ये कोई धमकी नहीं है। सुधर जाओ, अपने तुम क्रिएटर का इमेज खराब ही करते हो, अच्छा बिल्कुल नहीं करते हो, सिर्फ और सिर्फ खराब करते हो भाई अपने क्रिएटर का इमेज, अच्छा बिल्कुल भी नहीं करते हो भाई, बिल्कुल नहीं करते हो। रही बात भाई, अब मैं क्या बोलूं, मुझे ऐसा लगता है, अब मैं नाम ले लेता हूं, मैक्सन के केस में क्या हुआ सुनना भाई, जितने भी कल्ट फैन बेस पेज है ना, या कल्ट फैन जो मुझे गाली देने के लिए रेडी होंगे, कमेंट्स में गाली भी दे रहे होंगे, थोड़ा लॉजिक लगा के सुनना। क्या कटारिया, क्या लक्ष्य और अर्चित, क्या फरीदाबाद रॉकर्स elvish को मैक्सन को मार जाके मारने से रोक नहीं सकता था? क्या उसका वो नहीं था कि भाई मत जाओ, मत जाओ, you are a big पे बिग नेम, तुम मत जाओ, ऐसी गलती मत करो, मारपीट मत करो। आप कितना भी झूठ बोल के डिफेंड कर लीजिए, कितना भी मैक्सन बिक गया पैसे के दम पे, उसके पिताजी को तो कोई नहीं बेचा था, भड़काया था उसने, नहीं बोल, मैंने यही बोला था कि उसने कोई धम, उसका लिलीपुट, उसकी औकात क्या है जो वो धमकी देगा उसके परिवार को जलाने का। elvishyadav अपने गुस्से, मेरी तरह short टेम्पर्ड है और इगोइस्टिक है, वो उस चीज में चला गया। मैं बार बार यही चीज बोल रहा हूं कि उसके जो अपने हैं उसको समझाते ही नहीं है कि भाई सही चीज क्या है, गलत चीज क्या है, कहां पे रिएक्ट करना है, कहां पे रिएक्ट नहीं करना है।
मैंने गमला चोर वाले में भी पूछना है भाई, जितने भी कल्ट फैन पेजेस सुन रहे हैं, गमला चोर वाले में भी जितने भी लेफ्ट वाले उछल रहे थे, मैंने elvish को बोला महादेव ने तुमको इतना पैसा दिया है, इतना पावर दिया है, इतना फेम दिया है, एक एफआईआर कर दो, सबकी मूत निकल जाएगी। जो गमला चोर बोल रहे हैं आगे से बोलेंगे ही नहीं। और अगर तुम किसी को कोट करके धमकी दे रहे हो, किसी कोई कोई था अपना कोई भाई था उत्कर्ष सिंह, वो क्लाउड ले रहा था, इसको ये धमकी ये क्लाउड दे रहा था elvish. मैंने बोला या तो भाई कुछ कर दे, एफआईआर कर दे उस पे, नहीं तो भाई क्लाउड मत दे। वो क्लाउड भी दे दिया, धमकी भी दे दिया कि एफआईआर कर देंगे, ये कर देंगे, और किया भी नहीं। उससे इमेज डाउन जाती है, उससे और आगे चल के चार पिल्ले और भौंकते हैं कि हाँ भाई ये तो कुछ किया ही नहीं। आप अगर लॉजिकली समझिएगा ना, जितने भी मुझे गाली दे रहे होंगे elvish के फैंस, तो आपको समझ में आएगा कि मैं क्या लॉजिक की बात कर रहा हूं। मैं मैंने हमेशा सही सिखाने के लिए बोला कि सही रास्ता, सही चीज पे आ जाए भाई। You have become a brand. किसी की औकात नहीं थी भाई। मुझसे कल भी पूछा गया कि क्या elvish ने, elvishyadav की टीम ने अभिषेक मल्हान के खिलाफ पीआर, नेगेटिव पीआर कैंपेन कराया? मैंने क्लियर, मैं चाहता तो बोल देता हाँ कराया, मैंने बोला नहीं, नहीं कराया, झूठ नहीं बोलूंगा, दोगला नहीं हूं। मैंने कभी कोई गद्दारी नहीं की। लोग बोलते हैं कि तुमने दोस्ती तोड़ दी, भाई मेरे लिए धर्म ऊपर था। मैंने अगर अपने धर्म का स्टैंड लिया, दोस्ती के ऊपर धर्म रखा, तो क्या मैं गद्दार हो गया? मैं तो शुरू से ये बोल रहा हूं कि भाई धर्म, मेरे लिए धर्म सबसे ऊपर है। तो it was me जिसने हमेशा भाई को सही समझाया। बहुत सारे दोगले हैं, बहुत सारे दोगले अभी भी हैं उसके पास, जो कुछ नहीं बोलेंगे, हाँ में हाँ मिलाएंगे। कभी गलत, अगर आप मेरे चाहने वाले हैं ना, तो आप मुझे मेरे गलती करने पे आप मुझे डांटिएगा, समझाइएगा, बोलिएगा, ना कि आप मेरे गलती में हाँ में हाँ मिलाइएगा। उससे हमको और मनोबल मिलेगा और गलत करने का। रही बात, मैं महादेव से प्रार्थना करूंगा कि वो जल्द से जल्द बाहर आ जाए और निकल जाए। मेरा पर्सनल, अब क्या ही बोले भाई, पर्सनल तो दुखी तो है ही कि जिस तरह से उसने जोश में आके, अपने पिल्लों के जोश में आके मेरा फोटो नंबर एड्रेस लीक किया। मेरा वो चीज तो है ही भाई। मेरा कभी पर्सनल ईगो था ही नहीं कि randomsena से माफी मांगे। randomsena कौन है? randomsena की कोई औकात नहीं है हिंदूज के सामने। हिंदूज से ही माफी मांगना था गलती करने पे, randomsena से नहीं था मा, भाई माफी मांगना। मैं कोई बड़ा आदमी नहीं हूं, मेरे से कोई ईगो इशू वाला क्लैश नहीं था। बस यही चीज बोलूंगा, जितने भी भाई के कल्ट फैन पेजेस हैं, भाई थोड़ा अपने इमोशंस पे कंट्रोल रखो।
तुम अपने क्रिएटर का इमेज का माँ बहन करते हो, पहली चीज। और तुम्हारा अगर क्रिएट गलत, क्रिएटर गलत करे, क्या कभी तुम कोई बड़े बड़े, मैं नाम नहीं लूंगा भाई किसी का, मुझे किसी से घंटा किसी से फर्क नहीं पड़ता, कोई मेरा घर नहीं चलाता है भाई, मुझे घंटा फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन जो दो तीन ऊपर के youtubers हैं ना भाई, वो सट्टा प्रमोट नहीं करते हैं, क्या उनको पैसा नहीं मिल सकता है? वो सोच समझ के नहीं करते हैं ना भाई, तो उससे इमेज बिल्डिंग होती है। इफ यू हैव टू, मतलब क्या बोले, अगर आपको लॉन्ग रन में चलना है तो आपको अपना इमेज क्रिएशन करके चलना पड़ेगा। और आप ये लिख के ले लीजिए भाई, आप ये लिख के ले लीजिए कि सट्टा वाले में सारे youtubers, जितने भी youtubers हैं, सबके सब घेरे जाएंगे, सबके सब घेरे जाएंगे, सबके सब घेरे जाएंगे भाई। आप ये लिख के ले लीजिए। इसलिए मैंने भाई को समझाया था पहले भी। और एक और चीज है भाई कि randomsena की पावर क्या है वो आप लोगों को शायद अंदाजा नहीं है कि बिना कुछ बोले ही पीठ पीछे से क्या हो जाता है। elvish की बात नहीं कर रहा हूं भाई, elvish की बात नहीं कर रहा हूं, elvish वाले में मेरा कोई लेना देना नहीं है। कुछ ऐसे डॉन बनते हैं सोशल मीडिया पे और दो दिन बाद खुद की समझ जाइए आप। मुझे कम से कम सैकड़ों डीएम्स आए, हजारों डीएम्स आए, भाई उससे माफी मांग ले, भाई वो बहुत बड़ा डॉन है, भाई बहुत बड़ा डॉन है, भाई वो बहुत कुछ गलत कर देगा, भाई भाई भाई। क्या हुआ भाई, क्या हुआ? तो समझिए इस चीज को। बहुत सारी ऐसी चीजें होती हैं जो सोशल मीडिया पे नहीं बोली जाती हैं, और मैं भी पर्चा पे डाल के बहुत कुछ लिख सकता हूं, कोई बड़ी बात नहीं है। किसी करीबी को उठा लो और उससे सारा चिट्ठा निकाल लो। तो हमारा काम सिर्फ और सिर्फ अपने धर्म के लिए काम करने का है। हम ये सब लफड़े में नहीं पड़ना चाहते और उनके साथ तो बिल्कुल नहीं पड़ता है, पड़ना चाहते हैं उन नाली के कीड़ों के साथ जिनको फॉलोअर्स बढ़ाना ही है मैटर करके। जब सामने वाला पेलने आए, अरे तूने मेरे जाति को गाली दी, अरे तूने मेरे जाति, जाति को गाली दी, अरे तूने जाति को गाली दी, तो भाई वही चीज है, वो तो मैंने देख लिया। अगर आप लोग सोशल मीडिया डॉन्स को अगर अपना हीरो मानते हैं और आपको लगता है कि ऊपर यमराज और नीचे ऐसे भाई लोग, तो भाई आप लोग समझ ही जाइए। अभी कुछ देर में पहले, एक दो घंटे पहले स्टोरी भी आया था भाई का अपने, और डिलीट करने के बाद आप शायद फिर से स्टोरी डालेंगे या वीडियो डालेंगे। तो मैं ये नहीं कह रहा हूं कि भाई बहुत बड़े डॉन हैं हम लोग, लेकिन हाँ भाई सिस्टम के साथ चलना जानते हैं और सिस्टम में है भाई।
इसका मतलब ये नहीं कि भाई किसी के साथ गलत कर देंगे, अधर्मियों के साथ गलत करेंगे, लीगली वो भी करते आए हैं। डेढ़ सौ अरेस्ट अब अभी तक हमने कराया है, आगे भी कराते आएंगे भाई। हाँ, एक चीज जरूर है, अभी मैंने इस स्पेस में दो तीन गाली दी, एक चीज जरूर है भाई लोग कि मुझे हमेशा घेरा जाता है मेरे गाली गलौज पे, तो मैं इस चीज की पूरी कोशिश करूंगा, मैं आपको आश्वस्त कराना चाहता हूं कि मैं गाली तो अब बिल्कुल कोशिश करूंगा कि ना के बराबर दूं, ना के बराबर जीरो, ताकि randomsena पे कोई भी उंगली ना उठा सके, कोई भी उंगली ना उठा सके। इसके अलावा कोई भी हम पे उंगली नहीं उठा सकता है कि भाई गाली देने के अलावा आपके पास क्या गलती है, आपने क्या गलती की, तो कुछ नहीं की। बस यही चीज है भाई। elvish महादेव से इतना प्रार्थना करूंगा elvish भाई जल्दी आ जाए और जितने भी आरोप हैं निराधार साबित हो और धर्म के रास्ते पे चले, जातिवादी पे नहीं चले, पैसे का घमंड ना हो और अपने जो आसपास के पिल्ले हैं जो उनको टुकड़ों पे पलते हैं, या तो उनको समझाए कि भाई अपना बन के चल। मैक्सन वाले लड़ाई में कटारिया भाई सबसे कोने में दुबक के खड़े हो गए थे, लेकिन ये इनके कल्ट फैन पेजेस को नहीं समझ में आता है। इन कल्ट फैन पेजेस को इतनी औकात नहीं है, हिम्मत नहीं है बोलने की कि भाई तू किस टाइप का मैन है। मतलब मैं अब तो मुंह खोल के बोल सकता हूं। ये लोग जो तीन चार लोग हैं ये उसको मैनेजर नहीं बनाने देते हैं elvish को, ताकि मैनेजर अगर बन जाएगा तो इनका पैसा कट जाएगा। मैंने स्टार्टिंग में इसको ये भी बोला था कि elvish एक प्रॉपर मैनेजमेंट, क्या चीज नहीं बताया, क्या चीज नहीं सजेस्ट किया भाई को, लेकिन सब कुछ नजरअंदाज कर दिया गया। अभी भी टाइम है भाई, आइए नए सिरे से शुरुआत करिए, मैनेजमेंट टीम रखिए, देखिए कि किस चीज से आपके दूसरे को भावनाओं नहीं आहत होता है, ये सब चीज देखिए और अपना जिंदगी जिए। आपने बहुत हिंदुत्व का समर्थन किया है, no doubt, no doubt in, no doubt in that, लेकिन आप अगर भटके हैं तो आप सही रास्ते पे चलिए। और मैं इस चीज का आश्वासन देता हूं भाई, मेरी कभी भी जरूरत पड़ेगी मैं खड़ा रहूंगा हमेशा मरते दम तक। भले ही आपने कितना भी मेरा फोटो एड्रेस नंबर लीक कर दिया जोश जोश में, जो आपके बगल वाले भाई नहीं समझाए आपको, लेकिन मैं खड़ा रहूंगा। अगर आपको एक बार भी मेरी जरूरत पड़ी मैं खड़ा रहूंगा। दो भाइयों के बीच में अगर लड़ाई होती है तो कोई भड़वा, कोई तीसरा पार्टी, वो भी लेफ्ट लॉबी, वो भी एंटी हिंदू लॉबी अगर मजे ले, तब तो randomsena साथ खड़ी रहेगी भाई। ये चीज तो है, ऐसा तो नहीं होने देंगे, क्योंकि ख-, खड़ा तो हुआ था भाई वो हिंदुत्व के लिए, खड़ा तो हुआ था भाई, खड़ा तो हुआ था।
खड़ा तो हुआ था। तो कभी जरूरत पड़ेगा भाई आपको, ये रिकॉर्डिंग आप तक कोई पहुंचा दे, कोई कल्ट फैन पेज आपके आने पे, तो भाई याद करना, कभी साथ खड़े रहेंगे हमेशा जब भी जरूरत हो, बस। और भाई randomsena के जितने भी भाई लोग सुन रहे हैं, एसपी सिवान हमारा नेक्स्ट टारगेट है, उनको रिक्वेस्ट करना है कि जल्द से जल्द चार पांच आरोपी गिरफ्तार हो और बाकी हमारा काम चलता रहेगा। ठीक है भाइयों, जय श्री राम सभी को। अगर किसी को कुछ पूछना है, मैं एक दो कमेंट देखता हूँ भाई, गाली तो वैसे खूब पड़ी रहूंगी बट फिर भी देखते हैं। देखने दो भाई। देखो बोले आवाज में खुशी सुन, यही लोग वो भाई तुम लोग ही वो करते हो। मुझे तो ऐसा लगता है कि भाई मेनका गांधी शांत हो गई होगी, तुम लोग जाके मेनका गांधी के पोस्ट पे गरियाने लगे और फिर वो सारा कांड हो गया। तुम्हें मैं यही बोल रहा हूं बार बार कि तुम लोग जो भाई कल्ट फैन पेजेस हो ना भाई, तुम लोग ही बेड़ा गर्क करते हो अपने क्रिएटर्स का, या तो तुम लोग ही दुश्मन हो भाई अपने क्रिएटर के। सबसे बड़ा दोगला ये है पैसे बढ़ते हैं एंगेजमेंट के लिए। भाई उसका तो कोई जात ही नहीं है, मैक्सन का तो कोई जात ही नहीं है भाई, वो तो किसी जात का नहीं है, वो तो ऐसा नामर्द निकला कि क्या बोले हम भाई, बाप रे मर जाए हम, लेकिन ऐसा ऐसा नहीं हो भाई, इतना नहीं गिरेंगे एंगेजमेंट के लिए। उसका तो छोड़ ही दो भाई, लेवल खत्म करो, ये सब चीज पे हम नहीं बोलना है। ये आज लास्ट था भाई, मैं कोई elvish elvish के अगेंस्ट नहीं हूँ भाई, सीधी बात है, कोई अगेंस्ट नहीं हूँ। हाँ दिल में दुख जरूर है, बुरा जरूर लगा है कि भाई उसने ये सब चीज लीक किया मेरा, बट लेकिन जब वही बात है ना कि मान लो फॉर एग्जाम्पल मोदी जी को हम लोग सपोर्ट करते हैं दिल से, और randomsena हमेशा गलत पे मोदी जी पे सवाल भी उठाई है, लेकिन अब लेफ्ट लॉबी और एंटी हिंदू लॉबी अगर मोदी पर अटैक करने लगे तब फाड़नी पड़ेगी ना भाई लॉबी की। तो वही चीज है भाई, randomsena कभी भी अगर elvish पे अटैक करती है, करता है anti Hindu lobby, left lobby, तो randomsena हमेशा खड़ी रहेगी elvish के साथ, सीधी बात है भाई। जय श्री राम सभी को। स्पेस बंद करते हैं, ज्यादा बकचोदी नहीं।